भारत और west indies के बीच खेले गए पहले वनडे क्रिकेट मैच के अंदर भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ अट्ठासी रन बनाए आठ विकेट के नुकसान पर। west indies के कप्तान ने पहले टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। भारतीय टीम की तरफ से रोहित शर्मा ने 36 रन बनाए, वहीं पर श्रेयस अय्यर ने 70 रन बनाए, पाँच चौके और एक छक्के की मदद से, जबकि rishabh pant ने इकहत्तर रन बनाए, सात चौके और एक छक्के की मदद से। केदार जाधव ने 40 रन बनाए और जडेजा ने 21 रन बनाए। वहीं पर भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली है वो मात्र चार रन बनाकर वो आउट हो गए थे, जबकि के एल राहुल है वो छः रन बनाकर वो आउट हुए थे। उन्नीसवें ओवर के अंदर वो रोहित शर्मा आउट हो गए थे। भारतीय टीम है वो दो सौ अट्ठासी रन आठ विकेट के नुकसान पर वो पचास ओवर के अंदर वो बना सकी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है ये मैच कौन जीतेगा, भारत या west indies? कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताएं।